हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Gossip Town और मैं हूं आपके साथ कृतिका। Bigg Boss सीजन 16 में अब जंग छिड़ गई है टिकट टू फिनाले वीक को लेकर और अब ऐसे में priyankachaharchaoudhary ने दे दी है बड़ी बड़ी चुनौतियां और ये चुनौतियां उन्होंने दी है मंडली को। जैसा कि आप जानते हैं मंडली तो टूट गई है, लेकिन मंडली अभी भी इस चीज में एक दूसरे का साथ देती नजर आ रही है। गाइस, मैं आपको बताना चाहती हूं कि जो priyankachaharchaoudhary है वो Shiv के खिलाफ आकर खड़ी हो गई है, क्योंकि Priyanka नहीं चाहती है कि nimrit को इतनी आसानी से टिकट टू फिनाले मिल पाए और यही वजह है कि अब जो Priyanka है वो nimrit की कैप्टनसी के पीछे हाथ धोकर पड़ गई है और वो लगातार यही कह रही है कि nimrit की कैप्टनसी में हर कोई सो रहा था लाइट बंद होने से पहले, तो वही अर्चना कह रही है कि कल वॉशरूम भी साफ नहीं किया गया। और यहाँ तक कि shivthackeray Priyanka के एलिगेशन को तो गलत बताते हैं, लेकिन हाँ, जो अर्चना ने कहा है कि कल वॉशरूम साफ नहीं हुआ, इस बात पर Shiv की भी सहमति बनती है। लेकिन Priyanka अब खुले तौर पर बोल देती है कि ये फिनाले का जो टिकट टू फिनाले वीक है ये इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि हम यहाँ पर जीतने के लिए आए हैं, यहाँ पर हम किसी को भी खैरात में कुछ भी नहीं देने वाले हैं। तो इसीलिए इसके लिए सबको लड़ना होगा मैदान में आकर और फिर मुकाबला करना होगा और फिर कोई एक शख्स इस फिनाले के टिकट को जीत पाएगा। अब ऐसे में जब Priyanka ने खुली चुनौती दे दी है तो Shiv और उनका जबरदस्त झगड़ा हो गया है। यहाँ तक कि nimrit की वजह से अब sumbul और Priyanka भी हाथापाई पर उतर आई हैं और अब कहीं ना कहीं घर का जो माहौल है वो काफी ज्यादा गर्माता जा रहा है। बहरहाल आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा और आप लोगों को क्या लगता है, क्या वाकई में nimrit की कैप्टनसी उनसे छीन जाएगी, क्या Priyanka बन जाएगी घर की कैप्टन और Priyanka को मिलेगा कैप्टनसी का ताज? देखना होगा बहुत ज्यादा दिलचस्प, क्योंकि अब Priyanka फॉर्म में आती नजर आ रही है। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही।